साथियों, हमारी policy making, pulse of the people पर आधारी था है, हम ज्यादा से ज्यादा लोगों को सुनते हैं, उनकी आवशक्ता, उनकी आकाक्षाओं को समझते हैं, इसलिए हमने policy को populist impulses के दबाव में नहीं आने दिया, people's pulse के अनुसार, फैसले लेना और पॉपिलिजम के सामने हर्थियार डाल देने में, क्या फर्क होता है, ये COVID काल में हिंदुस्तान ने देखा हैं, और देखा हैं ने, दुनिया को दिखाया है, बड़े बड़े अर्थोसात्री क्या कह रहे थे, पैंडेमिक के समझे, जब पैंडेमिक आई, तो पूरी दुनिया में, बड़े बेल आउट पैकेज के लिए, डिमांड ड्रिवन रिकवरी के लिए, पॉपलिस इंपल्स था, हम पर भी दबाव था, और हमारी आलोचना होती थी, ये कुछ कर नहीं रहें, कुछ दे नहीं रहें, पता नहीं क्या कुछ हमारे लिए कहा गया, ये भी कहा गया, कि लोग चाहते हैं, एक्षपर्ड ये चाहते हैं, बड़े-बड़े विद्वान ये चाहते हैं, लेकिन भारत दबाव में नहीं आया, उसने एक अलग अप्रोच अप्राई, और बहुत समध्दारी के साथ शांत मन से अप्राई, हमने पीपल फर्स अप्रोच के साथ गरीब को सुरुक्षा दी, महलाओं, किसानों, MSMS पर ध्यान दिया, हमने दुनिया से अलग इसलिए कर पाए, क्योंकि हमें पीपल पर्स, यानि जनता क्या चाहती है, उसकी क्या चिंता है, इसका एहसाफ है, इसलिए भारत की रिकवरी और बाकी दुनिया की रिकवरी में जो फर्क है, वो हम साथ देख सकते हैं